आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है जी एक्स बराबर कोस एक्स का वर्ग धन एफ एक्स बराबर करनी एक्स तथा alpha beta, alpha छोटा है beta से द्विघाती समीकरण है अट्ठारह एक्स का वर्ग धन ऋण नौ पाई एक्स धन पाई का वर्ग बराबर शून्य के मूल हैं, तो वक्र y बराबर जी ओ एफ एक्स तथा रेखाओं x बराबर alpha x बराबर beta तथा y बराबर जीरो द्वारा घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल वर्ग इकाइयों में है। तो हमें सर्वप्रथम क्या दिया है, g(x बराबर दे रखा है हमें cos x का वर्ग और f(x बराबर दे रखा है करनी x। उसी के साथ हमें क्या बोला है, y बराबर क्या होता है जी ओ एफ और ये x, जिसका मतलब होता है कि g में हम मान रखेंगे x के स्थान पे f(x। तो हमारे पास g क्या है, cos है, तो cos f(x का वर्ग और f(x क्या है हमारे पास करनी x, तो रखा हमने cos करनी x का वर्ग जो कि क्या हो गया cos x। तो y का मान क्या हो गया हमारे पास cos x। अब हमारे पास वर्ग समीकरण क्या दे रखी है, उससे हमें मूल प्राप्त करने होंगे। तो हमारे पास समीकरण है अट्ठारह एक्स स्क्वायर एक्स का वर्ग ऋण नौ पाई एक्स धन पाई का वर्ग बराबर शून्य। इस दो भागों में विभाजित करा तो छः और तीन, छः और तीन को जोड़ने पे नौ आएगा और छः और तीन का गुणा करने पे अट्ठारह आएगा। तो क्या हो गया ये अट्ठारह एक्स का वर्ग ऋण छः पाई एक्स ऋण तीन पाई एक्स धन पाई का वर्ग बराबर शून्य। छः एक्स बाहर निकाला, छः एक्स, यहाँ से क्या बचा तीन एक्स ऋण पाई और यहाँ से पाई बाहर निकाला पाई, तो तीन एक्स ऋण पाई बराबर शून्य। तो हमारा एक वर्ग छः एक्स ऋण पाई और दूसरा क्या होगा तीन एक्स ऋण पाई बराबर शून्य। यहाँ से पाई के हमारे दो मान प्राप्त हो गए, एक हमारा x बराबर पाई बाय छः और x बराबर पाई बटे तीन। अब हम जानते हैं कि alpha व beta दो मूल है जिसमें alpha छोटा है beta से, तो इसमें से जो छोटा वाला मान होगा वो किसका होगा alpha का, और जो बड़ा वाला मान होगा beta का। तो पाई बटे छः में से alpha का मान क्या हो गया, alpha का मान हो गया पाई बटे छः और beta का मान हो गया पाई बटे तीन। ये मान हो गए। अब हम देखते हैं हमारा जो आप, हमारा जो चित्र है किस प्रकार से वक्र बनेगा हमारा। तो देखा हमने, ये है हमारा एक्स और वाई, जिसके अंदर हमारा y क्या है? शून्य। उन्हें, उन प्रश्न में हमें दिया है कि x के दो मान होंगे, एक तो alpha होगा, एक beta होगा, जो कि अभी हमने ज्ञात कर लिया, पाई बटे छः और पाई बटे तीन, और y बराबर क्या होगा? शून्य। तो y जब शून्य है तो ये हमारा x पर, x अक्ष पे बनेगा, तो ये हमारा पाई, ये अगर y बराबर शून्य है और यहाँ पर अगर मैं देखूँ जीरो और एक निर्देशांक है y के। अब यहाँ पर अगर हम देखा जाए तो पाई का मान क्या है, एक तो मतलब जो x का मान है पाई बटे छः मान लिया हमने यहाँ पर, और यहाँ पे क्या हो गया पाई बटे तीन, और यहाँ पर जो हमारे कॉस के लिए जो है जीरो से पाई बाय बटे दो, ये हमारा x अक्ष है। तो अब हमारा एक तो पाई बटे छः, तो ये पाई बटे छः पे होगा, एक हमारा पाई बटे तीन, और कॉस के लिए जो हम खींचेंगे ये कॉस के लिए जो वक्र होगा कुछ इस प्रकार का होगा। तो इसमें जो ये भाग है इसका क्या ज्ञात करना है, हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अब हम क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं, तो क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा हमारा, कहाँ से कहाँ तक है, पाई बटे छः से पाई बटे तीन, और किसका है हमारे फलन का, जो कि हमारा क्या फलन था, कॉस एक्स डी एक्स। रखते हैं कॉस एक्स का करते हैं समाकलन, तो क्या प्राप्त होगा, साइन एक्स। हमारी उच्च सीमा क्या है, पाई पाई बटे तीन, और निम्न सीमा पाई बटे छः, जिसको हल करते हैं तो साइन पाई बटे तीन ऋण साइन पाई बटे छः, इन दोनों के मान, तो पाई बटे तीन का मान होता है रूट तीन बटे दो, और पाई बटे छः का मान साइन में होता है एक बटे दो, तो मान क्या हो गया हमारा एक बटे दो रूट मतलब करनी तीन ऋण एक वर्ग इकाई। यही क्या होगा हमारा सही उत्तर। तो देख लेते हैं यह हमारा कौन सा विकल्प है, तो विकल्प सी हमारा सही उत्तर होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।